जब आप माँ बहन की गालियाँ निकालेंगे ना किसी की, जी एक ने नहीं कई ने, फिर फिर एक बोतल मारी गई इस तरफ इस तरफ से।
आज फिर किसी ने माँ बहन की गाली शुरू की है। आज किसने की है? आज किसने की सर? आज गाली किसने दी?
मुझे मुझे आप गाली निकालेंगे तो इंशाल्लाह दस दूंगा, मैं मुझे एक किताब मारेंगे दस मारूंगा।
आपका रवैया भी है। Sir, that's not the okay.
जय हिंद दोस्तों, modi days में आपका स्वागत है। दोस्तों, आपको पता होगा कि पाकिस्तानी parliament में क्या झमेला हो रहा है। pakistan में ऑपोजिशन बजट पर स्पीच दे रही थी, तब इमरान खान के मंत्रियों ने गालियां और पेपर फेंकने शुरू कर दिए थे और इस पर ऑपोजिशन और इमरान खान के मंत्रियों के बीच मारपीट शुरू हो गई थी parliament के अंदर, जिसे देख के pakistani media भी हैरान हो गई थी। pakistani media कह रही कि कैसे गुंडों को पाकिस्तानी parliament में जगह मिल गई है जो एक दूसरे पर हमला कर रहे हैं। तो उस पर pakistan के पूर्व प्रधानमंत्री कह रहे कि इमरान खान अगर मुझे एक गाली देगा तो मैं इमरान खान को दस गालियाँ दूंगा, और इमरान खान अगर मुझे एक पत्थर फेंकेगा तो मैं उसके ऊपर दस पत्थर फेंकूंगा। तो pak media ये सुन के हैरान हो गया और इमरान खान को भी जैसे को तैसा मिल गया। पाकिस्तानी ऑपोजिशन कह रही है कि इमरान खान अगर गुंडागर्दी कर रहा है तो हम भी उसके साथ गुंडागर्दी करेंगे। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए और इंतजार ना करके ये वीडियो देखते हैं।
जो कुछ हमारी नेशनल असेंबली में हो रहा है इसकी दुनिया में कोई मिसाल नहीं है, कोई नज़ीर नहीं है कि स्पीकर बैठा हुआ है, उसके सामने हुकूमत की वुज़रा और एम एन एज हमलावर हो रहे हैं अपोजिशन पर, और वो चुप बैठा है, वो कोई एक्शन नहीं ले सकता। उसने स्पीकर ने हमें बड़ा ओपनली कहा कि मैं कुछ नहीं कर सकता, बेबस हूँ, खुद कह दिया है, कुर्सी पर बैठा क्यों है?
बेबस लग रहा है आपको स्पीकर। अकर, आज तो अकरम चीमा की आंख पे आप लोगों की सफ़ों में से आ, आ, बोतल मारी गई है ना। कल बुक्स थी, आज बोतल मारी गई। सैनिटाइज क्यों किया?
मोहतरमा, ये स्पीकर ये स्पीकर की नाकामी है जी, स्पीकर की नाकामी है।
सर स्पीकर की नाकामी है सर, वो क्या करे? डंडे ले आए, सोटियां ले आए।
ये कल जी डंडे दे दे तो जल्दी काम खत्म हो जाएगा
आप लोगों की सफ़ों में आप नहीं बता सकते थे अपने लोगों को? सर आपका लीडर बात कर रहा था, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ बात कर रहा था, और आपकी सफ़ों में से किसी ने उठ के बोतल दे मारी है सैनिटाइजर की, उसे कहा नहीं जा सकता था?
जी। मेरा ख्याल है आप सारी वो वीडियो देख लें जी।
मैंने बिल्कुल देखी है सर, टेलीविजन के ऊपर चल रही है।
मोहतरमा, मैं उधर ही था ना, जब आप माँ बहन की गालियाँ निकालेंगे ना किसी की, जी एक ने नहीं कई ने, फिर फिर एक बोतल मारी गई इस तरफ इस तरफ से।
हम्म आज फिर किसी ने माँ बहन की गाली शुरू की है। आज किसने की है? आज किसने की सर? आज गाली किसने दी?
आप वीडियो भेज दे तो मैं आपको, मैं नाम नहीं जानता उस आदमी का, मैं ये भी आपको बता दूं कि जो आदमी सियासतदान है, इलेक्ट होकर असेंबली में आता है, वो आज गाली नहीं निकाल रहा।
नहीं नहीं, नाम बता दें सर। हम्म हम्म ठीक है, आपका मतलब है कि सिलेक्टेड होकर आए हुए हैं जो गाली निकाल रहे हैं इनको।
ये जो सिलेक्टेड हैं, जिनको पता है, जिनको इसीलिए लाया गया है कि इस ऐवान को तबाह किया जाए, जिसने नौकरी, मैं सिलेक्टेड नहीं हूँ, मैं अपोजिशन में हूँ, मैं अपोजिशन में हूँ, मुझे मुझे आप गाली निकालेंगे तो इंशाल्लाह दस दूंगा, मैं मुझे एक किताब मारेंगे दस मारूंगा।
सर आप तो सिलेक्टेड नहीं हैं, आपकी तो सियासत एटीज़ में स्टार्ट हुई थी सर, मगर आपका रवैया भी है sir. That's not the okay.
मेरा ये तरीका, मेरा ये रवैया है।
आप तो सिलेक्टेड नहीं है ना सर, आपको किसने किताब मारी थी?
मुझे किताब मत मारें, मुझे किताब मत मारें, मुझे गाली मत दें।
अगर इजाज़त दें सर, फैसल वावडा को आपने कहा तुम्हारा बाप भी चोर है।
मैं फिर ये कहूँगा कि मुझे मुझे आप, मैंने कोई किताब नहीं मारी, मुझे आप किताब मारेंगे मैं आपको मारूंगा।
अब्बासी साहब एक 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 सवाल, एक सवाल सर, मुझे बताइए कि आपके जज्बात हलाल हैं, उनके जज्बात हराम हैं, उनको माँ बहन की गालियाँ रोहेल असगर दे और कहे पंजाब की सकाफत है तो सही है, उधर से ना
जी मोहतरम, मैं वहीं, वहीं मौजूद था, मैं, मैं, मैं माजरत से, माजरत से मैं मौजूद था।
डोंकी राजा कहा जाए,
रोहेल असगर साहब ने किसी को नहीं कहा, कोई गाली नहीं दी, नहीं।
गालियाँ नहीं दी, माँ बहन की गाली, वो तो ओन कर रहे हैं कि हाँ दिए, ये हमारी सकाफत है।
मैं, मैं जी जब किसी ने दी है तो वापस दी है। मैंने यही कहा ना, मुझे अब गाली, मैंने ज़िंदगी में किसी को गाली नहीं दी, मुझे जरा गाली दे के देखें।
सो there is basically कि ये टिट फॉर टैट है, इसके अंदर आप कहते हैं कि मैं सीनियर सियासतदान हूँ, मगर मोरालिटी में सीनियॉरिटी आप नहीं इख्तियार करेंगे, एथिक्स में।
फैसल, मैं, मैं तकरीर कर रहा था, मैं तकरीर कर रहा था, मैं तकरीर, मैं त, मैं तकरीर कर रहा था, मोरालिटी नहीं। अगर, अगर आप कोई गलत काम करेंगे तो आपके साथ वही बात हो सकती है।
सर मेरी नज़र में आज एक साबिक वज़ीर आज़म मेरे सामने बैठा हुआ है जो कह रहे हैं ईंट का जवाब पत्थर से देंगे और ऐसी माँ बहन करेंगे।
जी नहीं, मैं पत्थर, पत्थर से नहीं, दो पत्थरों से।
तो सर फिर ये जो हो रहा है सही हो रहा है, ऐसे ही होगा फिर,
ये ठीक है, करते जाएं, मुझे ईंट मत मारे ना। मैं ये कह रहा हूं कि अगर, अगर आपने दो ईंटें नहीं, अगर आपने दो पत्थर नहीं खाने, मुझे ईंट मत मारे।
नहीं फिर ऐसे ही होगा। सर वो कहते हैं आपने मारी, आप कहते हैं उन्होंने मारी। सर दूसरी बात,
मेरे साथ, मेरे साथ ये रवैया ना करें, मुझे गाली ना दे। मुझे फैसल वावडा साहब ने, मैं तकरीर कर रहा था, उन्होंने कहा चोर, मैंने कहा मैं आपके बाप को भी चोर कहूँगा, आपको दस दफ़ा चोर कहूँगा, आराम से बैठ जाएं।
और स्पीकर ने तो कुछ नहीं कहा था, बात करने की इजाजत नहीं दी थी, आपने कहा जूता उठा के मारूंगा।
स्पीकर क्या कर लेगा? मैं माजरत से, माजरत से इस, बोलना मेरा हक है, मैं असेंबली में क्यों आया हूँ? मैंने एक झगड़ा हुआ, मैं उसमें शामिल नहीं था, मैं सिर्फ खड़ा था वहाँ पे।
तो सर आज हाँ।
मुझे मेरी बात सुन ले, मेरी बात सुन ले, मेरी बात सुन ले। वज़ीर ने मुझे बुला के कहा तुम सीनियर आदमी वहाँ क्या कर रहे थे, क्यों झगड़े में शामिल हुए?
हम्म हम्म
यहाँ पर वज़ीर आज़म इश्तियाल देता है, जो वज़ीर नहीं करेगा उसकी नौकरी जाएगी।
अच्छा, मुझे तो
अगर स्पीकर कुछ करेगा, स्पीकर अगर ये भी नहीं कह सकता हुकूमती बेंचेस को कि आप कर क्या रहे हैं, वज़ीर कर क्या रहे हैं।
मैं समझ गई सर, मुझे
मैं आप समझ नहीं गई, मुझे समझाने दे ज़रा, आप नहीं समझी है मैं, तो इसलिए जी
<laughs> बहुत अच्छी तरह। शहबाज शरीफ ने कुत्ते बिल्ले की सरकार वाले आपके जो बाजारी लैंग्वेज यूज़ करने वाले जो आपके फनकार हैं उनको रोका है कि यार अब ना करना ये, स्टॉप it. नहीं रोका ना, क्योंकि आज फिर बोतल मारी है किसी ने,
भाई आप रोक नहीं सकते। जब आप, जब आप शहबाज शरीफ के तीन फुट के फासले पर खड़े हो गए, उसको माँ बहन की गालियाँ निकालेंगे ना, फिर ये तो शुक्र है कि बात यहाँ पर रुक गई है, आप यकीन कर लें, वरना बहुत कुछ होता, बहुत कुछ हो सकता है, इससे भी आगे जाएगा मामला, इससे भी आगे जाएगा मामला, वहाँ पे पहुँच गया है।
वरना क्या होता, क्या होता, रह क्या गया सर? माँ बहन की गालियाँ हातम पाई है सर।
मेरी, मेरी बात सुन लें
बांग्लादेश में एक दफा स्पीकर को पेपर वेट मार के उसका सर फाड़ दिया गया था, ही डाइड।
जी, उस वक्त pakistan था, तो यहाँ पे मैं, मैं ये कह रहा हूँ कि जहाँ पर आज आपको तकरीर करने के लिए दो सफ़े बनानी पड़ती हैं, मैं हिसार करना पड़ता है, तो नाकामी किसकी है?
Are you saying क्या मौत होगी, अल्लाह माफ करे, खाक में बदहन, रह क्या गया और हिसार करना हो आप सबकी है sir, you are all losers for this, you are all losers.
नाकामी स्पीकर की है। speaker बंद कर दे हाउस को, हुकूमत को कहे कि अगर तुम्हारे लोग ये काम करेंगे तो ये हाउस नहीं चलेगा। अपोजिशन हमेशा शोर करती है, अपोजिशन हमेशा बात करती है।
शोर और बात और गाली के अंदर कहीं लाइन करनी होगी सर, मुझे एक बात बताइएगा
गाली अगर आप एक आदमी, मेरे आदमी ने गाली दी हो, मैं उसे दस दफ़ा माफ़ी मंगवाऊंगा। मेरी बात सुन ले, मैं मेरी बात सुन ले, मेरी बात सुन ले।
सर, जुमे को आप जो
मेरे किसी आदमी ने गाली दी हो, दस दफ़ा मैं उसकी जगह माफ़ी मांगूंगा, लेकिन मुझे अगर गाली देंगे फिर मेरा हक बन जाता है।
चलिए दोस्तों, इस वीडियो पे बात करते हैं। तो pakistan के पूर्व प्रधानमंत्री ने सही कहा कि ये सब इमरान खान ने शुरू किया था। इमरान खान की हरकतें अभी से ऐसी नहीं है। इमरान खान सरकार में आने से पहले ही ऐसी हरकतें करता था। इमरान खान ने जब नवाज शरीफ की सरकार के खिलाफ धरना दिया था तब भी वो मंच पे खड़े होकर ऐसी हरकतें करता था, ऐसी गालियाँ देता था, ऐसी गालियाँ जो तब के pak media के लोग भी कहते थे कि ऐसी गालियाँ हम टीवी पे नहीं दिखा सकते। तो ये सब जो झमेला हुआ है pakistan parliament में, ये सब एक दो दिन की बात नहीं है, ये सालों की बात है। और ये शुरुआत इमरान खान ने की थी। इमरान खान ने गुंडागर्दी की थी सरकार में आने से पहले, जब उसने धरना दिया था नवाज शरीफ की सरकार के खिलाफ। और अभी सरकार में आने के बाद भी इमरान खान के बंदे गुंडागर्दी कर रहे हैं। और इमरान खान के बंदे गुंडागर्दी नहीं करेंगे तो क्या करेंगे? क्योंकि इमरान खान खुद ऐसा करता था जब वो सरकार में नहीं था, और सरकार में आने के बाद भी वो ऐसी चीज़ें कहता है जिससे उसके बंदों को और भी ज़्यादा तसल्ली मिलती है कि अगर हमने ऐसी हरकतें की तब भी इमरान खान हमें कुछ नहीं कहेगा। और ऐसी खबरें भी है कि इमरान खान ने स्पोक्स पर्सनों को बोलता है कि ऑपोजिशन को और गालियाँ दो ताकि हम ज़्यादा ताकतवर दिखें। तो इमरान खान अगर अपने लोगों को ऐसी सलाह देगा तो उनके लोग ऑपोजिशन के साथ ऐसा ही व्यवहार करेंगे और ऐसे ही गुंडागर्दी करेंगे। तो पाकिस्तानी प्रधानमंत्री ने सही कहा कि इमरान खान जैसा बंदा है वो अपने लोगों को यही सिखाएगा। और इमरान खान ने अगर ऐसा नहीं कहा होगा, चलिए मैं मान लेता हूँ इमरान खान ने नहीं कहा होगा कि ऑपोजिशन के साथ मारपीट करो, तो इमरान खान जैसी हरकतें करता है उसे देख के ही उनके बंदों को ये तसल्ली मिलती होगी कि अगर हमने ऐसा कुछ किया भी तब भी इमरान खान कुछ नहीं कहेगा, क्योंकि इमरान खान खुद ऐसा करता है। इमरान खान धरने में कहता था कि पाकिस्तानी parliament में सभी चोर और डाकू बैठे हुए हैं और इन लोगों के साथ क्या क्या करना है वो मैं आपको बोल भी नहीं सकता। तो ये सब इमरान खान ने शुरू किया है और अब ऑपोजिशन भी निकल आई है। ऑपोजिशन ने भी कहना शुरू कर दिया कि इमरान खान अगर ऐसी हरकतें करेगा तो हम भी चुपचाप बैठे नहीं रहेंगे। इमरान खान अगर हमारे साथ गुंडागर्दी करेगा तो हम भी उसके साथ गुंडागर्दी करेंगे।
इमरान खान को लगता था कि इमरान खान के पीछे पाकिस्तानी आर्मी बैठी हुई है और इसीलिए वो कुछ भी कर ले, किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला क्योंकि आर्मी उसके पीछे है। पर इमरान खान को ये नहीं पता कि उसने इकोनॉमी की जो हालत की है उसके बाद पाकिस्तानी आर्मी भी उससे छुटकारा चाहती है और अगर उसने ज़्यादा गड़बड़ी की तो पाकिस्तानी आर्मी उसे लात मार के निकलने में थोड़ी सी भी देरी नहीं करेगी। तो इमरान खान पाकिस्तानी आर्मी के भरोसे में ज़्यादा ना उछले, क्योंकि पाकिस्तानी आर्मी सिर्फ अपना फ़ायदा देखती है। अगर उन्हें इमरान खान को निकालने में अपना फ़ायदा दिखा तो इमरान खान को निकालने से पहले वो दो सेकंड भी नहीं सोचेंगे। तो पाकिस्तानी पूर्व प्रधानमंत्री ने सही कहा कि इमरान खान के पीछे आर्मी है और इसीलिए इमरान खान को ये भरोसा मिल रहा है कि वो ऐसी मारपीट करे अपोजिशन के साथ। पर अभी अपोजिशन में निकल गई है तो इमरान खान के लिए बड़ी मुसीबत हो जाएगी अभी। तो आखिर में मैं यही कहूँगा कि पाकिस्तानी प्रधानमंत्री ने सही कहा कि आप अगर मुझे गाली नहीं दोगे तो मैं भी आपको गाली नहीं दूंगा, मैं भी आपको अच्छे तरह से ट्रीट करूँगा, पर अगर आप मुझे गाली दोगे तो मैं आपको दस गालियाँ दूंगा। तो इमरान खान को ऐसे ही ट्रीट करना चाहिए और पूर्व पाकिस्तानी प्रधानमंत्री ने कम से कम ये चीज़ सही कही है। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.